स्वागत है दोस्तों आपका हमारी यूटूब चैनल मिस्टर मेर्शन गुरू में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं वेल बून टैबलेट के बारे में जो कि आप अपने स्किन पर देख पा रहे होंगे इसके क्या यूज है, क्या बेन पीट है, क्या साइड इपक्ट है, मर्पी कितनी है किस तरह के परिशानियों में इस टैबलेट को डाक्टर रेकमेंड करते हैं महिलाओं को इसे क्यों रेकमेंड की जाएता है, प्रेगनेंसी में इसके क्या रोल होते हैं या फिर जिन महिलाओं में प्रेग्नेंसी नहीं कंसीब होती है उनमें क्या रोल होते हैं पूरी इंफर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से इस टेबलेट के बारे में देने वाले हैं तो बने रहे एक वीडियो के लास तक कंपोजीशन की बात करने तो इसमें जो है इस फिल्म कोटेट टेबलेट कंटेंट्स डाइडुजस्टान आईपी 10 अमजी यानि कि सिंगल मॉलीक्यूल से बनी हुई यह मेडिशिन होती है अब हम जानेंगे इसके यूज के बारे में कि इसका यूज कहां कहां पर होता है किसकिस इंडिकेशन में तो सबसे पहला जो इंडिकेशन है दोस्तों वह है फीमेल इंफर्डिली जिसे महिला बाच्पन करते हैं यानि कि जिन महिलाओं में pregnancy conceive नहीं होती हैं, वहाँ पर इसे जो है pregnancy conceive कराने के लिए भी दिया जाता है, साथ ही साथ irregular message, जिन महिलाओं में दोस्तों, period जो है irregular होता है, समय पर नहीं आता है, वहाँ पर भी इससे recommend किया जाता है, इससे जो है महिलाओं में जो irregular period वाली problem रहती है वह भी दूर होती है साथी साथ इंडो मेट्रियोसिस के केस में इसे डाक्टर रेकमेंड करते हैं रिकरेंट मिसकरेज यानि जिन महिलाओं में दोस्तों प्रेगनेंसी कंसीव होती है और बार बार मिसकरेज वाली सी कायद आती है वहाँ पर भी इस टेबलेट को डाक्टर बहुत ज़्यादा रेकमेंड करते हैं साथी साथ दोस्तों थ्रिटेन आवार्शन हुआ प्रीटम बर्थ हुआ जहां पर बच्चे जो है समय से पहले पैदा हो जाते हैं इस तरह के केशेज में डाक्टर इससे रेकमेंड करते हैं साथी साथ दोस्तों जिन महिलाओं में प्रेगनेंसी कंसीब नहीं होती है वहाँ पर इससे रेकमेंड किया जाता है इससे जो उनका इंडोमेटरियम और गयरा रहता है वह भी प्रापर तरीके से क्योर होता है यानि रिपेर होता है और जिससे जो कंसेप्शन के चांसेज होते हैं वह बढ़ जाते हैं तो अबराल दोस्तों इसका जो रेकमेंडेशन है भिंद भिं इंडिकेशन में इससे जो रेकमेंड करते हैं साइड़बेशक की बात की जाए तो इस टैबलेट के लेने से कुछ पेशेंट में दोस्तों थोड़ा बहुत नौसिया बोम्टिंग या फिर जो है मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंज जय भार